सब्सक्राइब कीजिए डिजिटल लर्निंग 44 को और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए तो कीप लर्निंग डिजिटली हलो एवर्यों वेल्कम टो भाई चैनल डिजिटल लर्निंग 44 मैं हो आपकी वह सैपना 225 अक्टूबर 2019 को गुगल द्वारा एक न्यू बर्ड अपडेट अनौंस की गई है तो आखरी क्या है बर्ड अपडेट और इसी क्यों अनौंस किया गया है तो आज इस वीडियो में हम जाने के कि बर्ड अपडेट का आखरी परफस क्या है और ये डिजिनल माक्टिक और एसीो में क्या एफेक्ट डालती है तो चली शुरू करते हैं हमारे आज की वीडियो तो चली जाने दिए कि बर्ड की फुल फॉर्म क्या है बर्ड की फुल फॉर्म है वाई डिरेश्य एंड कोडर रिपरसेंटेशन फ्रॉम ट्रांस्फॉमर तो गूगल ने निव अपडेट की है जी जादा मैनुल लेंग्ज को स्पोर्ट करेगा जैसा कि हम सब को पता है कि गूगल ने हमेशा यूजर की नीड्स को प्नीड को ध्यानल में रखते हुग गूगल उसे साय सच नहीं करपाता तो इसी चीज को सॉठ करने के लिए उनों ने निव अपडेट की है जो कि है बडۉक्स condition कि आप जो भी काम कर रहे हों आप अमेशा क्वालिटी वर्क करें ना कि क्वांटिटी वर्क तो यह वर्ड अपडेट सिलब आपके 10% को ही इंपेक्ट करेंगा ज्यादा तर स्कूर्च वाले अपने कंटेंट में कीवर्ड डालते हैं समय नेरबाई कीवर्ड भी एड कर देत कोई भी रिजर्ट महापेशोर नहीं गिया जाएंगे फॉर एग्जामपल अगर यूजर सर्च करता है हिस्टोरिकल प्लेस ऑफ डली तो सर्च क्वेरी में सिर्व डली की हिस्टोरिकल प्लेस ही आएंगे ना कि डली की कोई और प्लेस तो इस चीज़ को उसने रिमूव कर दिया है जो यूजर मांग रहा है एक्जक्ट वही रिजल्ट गूगल उन्हें प्रोवाइट करेगा तो यह अपडेट गूगल ले यूजर की नेट के अकॉर्डिंग की है और आपको यह ध्यान रखना है कि यूजर जो सर्च क्वेरी में क्वेरी डाल रहा है आपको एक् पर देखनी को नहीं मिला है तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि अगर आपको यह वीडियो अच्छे लगी हो तो इसे लाइक करें शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें थैंक यू सो मच